स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास चार, अभ्यास का नाम है गतिमान आवेश और चुंबकत्व में आज हम लोग पढ़ेंगे अभ्यास प्रश्नों के हल। मतलब एक एक प्रश्न को हल करके बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इस प्रश्न को अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा और इसको हल में यदि कोई दिक्कत हो तो तुरंत आप सभी विद्यार्थी कमेंट कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, तार की एक वृत्ताकार कुंडली में सौ फेरे हैं। मतलब एक तार है और वृत्ताकार कुंडली है और क्या है, कितने फेरे हैं, सौ फेरे हैं। प्रत्येक की त्रिज्या कितनी है, आठ दशमलव जीरो, मतलब आठ सेमी जो है इसकी त्रिज्या है। इसमें जीरो दशमलव चार जीरो एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित तो हो रही हैं। तो कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण क्या है। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन में क्या क्या मान दिया गया है, पहले इस मान को नोट करेंगे और उसके बाद से उसका फार्मूला पता करेंगे और उस फार्मूला में मान भर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो पहला मान जो दिया गया है सौ फेरे हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे पहले हल, और हल लिखने के बाद से लिखेंगे पहला में क्वेश्चन में क्या दिया गया, पहला मान फेरों की संख्या, और फेरों की संख्या किससे प्रदर्शित करते हैं, तो यन से, और यन बराबर क्या है, सौ फेरे हैं। कितने फेरे हैं, सौ फेरे हैं। तो यहाँ यन बराबर लिख लेंगे सौ फेरे। और त्रिज्या कितना दिया है, तो त्रिज्या किससे प्रदर्शित करते हैं, आर से। आर बराबर कितना है, आठ दशमलव जीरो का मतलब आठ ही रहेगा, आठ सेमी है। अब ये सेमी को बदल देंगे किसमें, मीटर में। तो आर बराबर आठ गुणे दस के पावर माइनस दो। अब ये किसमें आ जाएगा, मीटर में आ जाएगा। तो सेमी से जब मीटर में बदलते हैं तो कितने से गुणा करते हैं, तो दस के पावर माइनस दो से जब गुणा कर लेते हैं तो वह जो सेमी से किसमें बदल जाता है, मीटर में बदल जाता है। और उसमें जीरो दशमलव चार जीरो एम्पियर की धारा, धारा किससे प्रदर्शित करते हैं, आई से। तो आई बराबर कितना है, जीरो दशमलव चार जीरो एम्पियर की क्या है, धारा इसमें प्रवाहित हो रही है। अब चुंबकीय क्षेत्र की कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है, तो चुंबकीय क्षेत्र को किससे प्रदर्शित करते हैं, बी से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर मान कितना दिया गया है, तीन मान दिया गया है, एन का मान है, आर का मान है और आई का मान दिया गया है और बी का मान इसमें पूछा जा रहा है। तो अब यहाँ पे सूत्र लिखेंगे कि कुंडली के केंद्र पर, किसके, कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है। तो यहाँ लिख लेंगे कुंडली के केंद्र पर, कुंडली के केंद्र पर पर चुंबकीय क्षेत्र। तो सूत्र यह जो है अभ्यास में बताया गया है और इसका सूत्र का निगमन भी किया गया है। चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, तो सूत्र होता है बी बराबर होता है mu zero upon four pi, और क्या होता है यहाँ लिखेंगे दो पाई एन ई बटा क्या है, एन आई होता है, एन आई बटा क्या होता है, बटा में आर होता है। तो सूत्र क्या है, दो पाई एन आई, क्या है सूत्र है? तो यह सूत्र को पहले नोट कर लेंगे। क्या है, बी बराबर mu zero upon four pi two pi N I बटा आर, जो यह किसका सूत्र है, कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का यह सूत्र है। अब इसमें मान को क्या करेंगे, रख लेंगे। तो अब यहाँ पर mu zero upon four pi का मान आप लोग जानते होंगे दस के पावर क्या होता है, माइनस सात होता है। तो यहाँ लिखेंगे बी बराबर हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे mu zero upon four pi के जगह पे क्या लिखेंगे, दस के पावर माइनस सात हो जाएगा। ये किसका मान है, तो टोटल इसका mu zero upon four pi का मान हो जाएगा, गुणे हो जाएगा, दो हो जाएगा, पाई हो जाएगा। एन का मान कितने फेरे हैं, तो एन का मान सौ फेरे हैं, तो एन का मान जो है सौ हो जाएगा। आई का मान कितना है, आई का मान जीरो दशमलव चार जीरो है, बटा हो जाएगा। आर का मान कितना है, तो आर का मान जो है आठ गुणे दस के पावर माइनस दो हो जाएगा। तो यह मान को पहले भरना भी सीख लीजिए। ये दस के पावर माइनस सात किसका है, तो mu zero upon four pi का है, दो यहाँ उतार दिए, पाई उतर गया, एन का मान सौ फेरे थे, आई बराबर जीरो दशमलव चार जीरो जो है एम्पियर जो है धारा है, आर का मान आठ गुणे दस के पावर माइनस दो है। अब यहाँ पे इसको क्या करेंगे, अब हल करेंगे। तो बी बराबर क्या हो जाएगा, अब ये दो जीरो से इसका दशमलव क्या हो जाएगा, हट जाएगा। अब इसका दशमलव जब दो मतलब सौ है, सौ से गुणा करेंगे तो दशमलव हटेगा, तो क्या उतरेगा यहाँ पर, दस के पावर माइनस सात गुणे दो पाई गुणे सौ से गुणा कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, चालीस बटा अब क्या हो जाएगा, आठ गुणे दस के पावर माइनस दो हो जाएगा। ये चालीस कैसे हो गया, सौ से जब गुणा करेंगे तो यह इसका दशमलव क्या हो जाएगा, हट जाएगा। अब आठ पच्चे क्या होता है, चालीस हो जाएगा, पाँच दूनी क्या होगा, दस हो जाएगा। तो ऊपर क्या बचेगा, बी बराबर हो जाएगा दस के पावर माइनस सात हो गया, पाई हो जाएगा। और गुणे जो है दो में पाँच का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, दस होगा, बटा होगा और दस के पावर जो है माइनस दो होगा। तो अब ये माइनस दो घात जो है इसके ऊपर जब जाएगा तो माइनस दो घात जब ऊपर जाएगा तो यह घात क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे बी बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर पावर एक है, ध्यान दीजिए एक है और दो घात ऊपर जाएगा, दो घात और एक घात कितना हुआ, तीन घात हो जाएगा। मतलब पाई गुणे दस के पावर माइनस सात में कितना जोड़ देंगे, तो यहाँ पर जोड़ लेंगे कितना हो जाएगा, दो घात यह है और एक घात यह मिलकर के क्या घात हो जाएगा, तीन घात।
तो अब ये तीन घात इसमें से यहाँ जोड़ लेंगे, कैसे, माइनस दो और जो है ऊपर गया प्लस हुआ और प्लस और एक मिल करके तीन, तीन में से सात घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, पाई बी बराबर हो जाएगा पाई गुणे दस के पावर तीन में से सात घटेगा तो माइनस चार हो जाएगा। अब इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है, तो टेस्ला होता है। क्या होता है, टेस्ला होता है। यह जो मान निकला है किसका निकल गया, तो कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का मान निकल गया। यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया, बहुत आसान विधि से बताया गया है। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट करते चलिए। अब हम लोग सीखेंगे दूसरा प्रश्न। तो दूसरा प्रश्न है, एक लंबे सीधे तार में 35 एम्पियर वैद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। मतलब एक लंबा जो है सीधे तार है और उसमें 35 एम्पियर की धारा जो है प्रवाहित हो रही है। तार से 20 सेमी दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण क्या है। तो यहाँ पर सीधे जो लंबे सीधे तार की बात कहा गया है, तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने पर यहाँ पर देखेंगे किसका किसका मान दिया गया है। तो पहला मान जो दिया है पैंतीस जो है एम्पियर जो है वैद्युत धारा का मान दिया गया। वैद्युत धारा किससे प्रदर्शित करेंगे, तो वैद्युत धारा को आई से, और आई बराबर कितना दिया है, पैंतीस एम्पियर दिया गया है। तो आई का मान जो है समझ में आ गया होगा कि इसमें पैंतीस एम्पियर दिया गया है। और यहाँ जो तार से जो दूरी है वह कितना मीटर है, बीस मीटर है। तो आर बराबर लिखेंगे बीस, और यहाँ पर मीटर में नहीं दिया गया, देखिए बीस सेमी दिया गया है। जब सेमी दिया गया है तो इसको किसमें बदला जाता है, तो मीटर में बदला जाता है। तो मीटर में बदलने के लिए क्या किया जाएगा, बराबर कर लिया जाएगा। बीस में दस के पावर माइनस दो से जब गुणा कर लिया जाएगा तो वह किसमें आ जाएगा, मीटर में आ जाएगा। ध्यान दीजिए जब ये सेमी में दिया रहेगा तो इसको किस में बदला जाता है, मीटर में बदला जाता है। किससे गुणा करते हैं, दस के पावर माइनस दो से गुणा कर लिया जाए तो सेमी से मीटर में हो जाता है। अब यहाँ चुंबकीय क्षेत्र की गणना करना, चुंबकीय क्षेत्र बराबर प्रश्नवाचक हो जाएगा। अब यहाँ बी का सूत्र क्या होता है, तो एक लंबे सीधे तार का जो सूत्र क्या है, तो आप लोग पढ़े होंगे अभ्यास में, म्यू जीरो अपान क्या होता है, फोर पाई होता है, और क्या होता है, दो आई बटा क्या होता है, आर होता है। यह सूत्र अभ्यास में बताया जा चुका है। यदि अभ्यास वाले वीडियो नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के वीडियो को जरूर देख लीजिए। तो बी बराबर mu zero upon four pi दो आई बटा आर जो है, यह सूत्र का निगमन भी कराया जा चुका है। अब यह लिखेंगे, यहाँ पे नीचे लिखेंगे बी बराबर हो जाएगा mu zero upon four pi का मान क्या होता है, तो mu zero upon four pi का मान दस के पावर माइनस सात होता है। यहाँ दो लिख लेंगे, आई का मान, आई का मान इसमें कितना दिया गया, पैंतीस एम्पियर है, बटा हो जाएगा और यहाँ क्या दिया गया बीस गुणे दस के पावर क्या है माइनस दो है। तो यह मान को जो रखा गया समझ में आ गया होगा कि बीस कहाँ से आ गया और दस के पावर माइनस दो ये किसका मान है, आर का मान है। और ये माइनस दो घात जब ऊपर जाएगा तो ये ऊपर जब जाएगा तो क्या बन जाएगा, प्लस घात बन जाएगा। तो बी बराबर यहाँ क्या हो जाएगा, पैंतीस दूना क्या होगा सत्तर, सत्तर हो गया गुणे दस के पावर माइनस सात हो गया गुणे दस के पावर ऊपर गया दस के पावर जो है प्लस दो घात हो जाएगा। कितने घात होगा, प्लस दो घात हो जाएगा। बटा में क्या है, नीचे क्या बचेगा बीस, बीस हो गया। अब यहाँ पे जो है जीरो से जीरो को काट दीजिए और दो से जो है सात को भी काट दीजिए। बी बराबर कितना आ गया, तीन दशमलव पाँच हो जाएगा गुणे दस के पावर ये दो घात जो है प्लस है, दो में से सात घटा दीजिए क्या आएगा माइनस जो है पाँच हो जाएगा और यहाँ पे इसका मात्रक क्या होगा तो टेस्ला हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कितना आसान यह क्वेश्चन है। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कीजिए। अगर हल करने में कोई दिक्कत हो रहा है तो आप सभी विद्यार्थी कमेंट कर सकते हैं। तो पहले जो है आप सभी विद्यार्थी फार्मूला को पहले याद कर लीजिए। फार्मूला याद है तो जो क्वेश्चन लगाया जाएगा बहुत ही क्या होगा, आसान हो जाएगा। अब हम लोग सीखेंगे प्रश्न नंबर तीन। तो तीसरा प्रश्न है, क्षैतिज तल में रखे एक लंबे सीधे तार में 50 एम्पियर वैद्युत धारा उत्तर से दक्षिण की ओर क्या हो रही है, प्रवाहित हो रही है। तार के पूर्व में 2.5 मीटर की दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र बी का परिमाण और इसकी दिशा ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे जो है क्षैतिज तल में रखे एक लंबे सीधे तार है और यहाँ कितने एम्पियर की धारा बह रही है, 50 एम्पियर की धारा जो है उत्तर से दक्षिण की ओर क्या हो रही है, बह रही है, प्रवाहित हो रही है। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल और इसमें मान क्या दिया गया है तो आई बराबर लिखेंगे 50 एम्पियर। तो यहाँ लिख लेंगे आई बराबर जो है 50 एम्पियर की धारा मतलब कुंडली में जो है क्या हो रही है, प्रवाहित हो रही हैं। और एक लंबे सीधे कुंडली है, याद रखिएगा जो कुंडली है वो कौन सा है, लंबे सीधे तार है। अब यहाँ लिखेंगे उत्तर दक्षिण की ओर प्रवाहित हो रही तार के पूर्व में 2.5 मीटर की दूरी पर। अब दूरी किससे प्रदर्शित करते हैं, आर से। आर बराबर कितना है, 2.5 मीटर है। अब यहाँ पे जो मीटर में दिया गया है तो इसको बदलना नहीं जाएगा। जब सेमी में रहता है तो इसको मीटर में बदला जाता है, जब मीटर है तो मीटर में ही रहेगा और यहाँ पे इसको बदले नहीं जाएगा। अब चुंबकीय क्षेत्र की गणना करना है तो बी बराबर जो है प्रश्नवाचक हो जाएगा। और एक लंबे सीधे तार में चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र क्या होता है, तो एक चुंबकीय क्षेत्र का जो सूत्र होता है लंबे सीधे तार में, अभी प्रश्न नंबर दो में भी बताया गया है, क्या बताया गया, म्यू जीरो अपान क्या होता है, फोर पाई होता है और दो होता है आई होता है बटा आर होता है। इसका सूत्र का निगमन जो है थ्योरी वाले में बताया गया है। यदि उस भाग का वीडियो नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। अब mu zero upon four pi का मान क्या है, तो दस के पावर माइनस सात होता है गुणे दो यहाँ लिख लेंगे। आई का मान कितना है, तो आई का मान जो है पचास है, तो पचास लिख लेंगे, बटा कर लेंगे। आर का मान क्या है, आर का मान दो दशमलव क्या है, पाँच है, दो दशमलव पाँच हो जाएगा। बी बराबर अब क्या होगा, पचास में जब दो का गुणा करेंगे तो पचास में जब दो का गुणा कर लेंगे तो क्या बन जाएगा, सौ हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे सौ, सौ गुणे दस के पावर माइनस क्या होगा, सात हो जाएगा, बटा जो होगा दो दशमलव पाँच हो जाएगा। अब दो दशमलव पाँच से किसमें भाग कर देंगे, सौ में भाग करेंगे। तो यह दो दशमलव पाँच से जब सौ में भाग करेंगे तो यह हो जाएगा चालीस गुणे दस के पावर माइनस सात हो जाएगा। अब अगर एक जीरो इसमें से कम किया जाएगा, मानक बनाया जाएगा, तो बी बराबर लिख लेंगे चार गुणे दस के पावर माइनस छः हो जाएगा। मतलब ये सात घात था तो अब माइनस सात घात था तो एक जीरो इसमें से क्या हो जाएगा, इसमें जो है यहाँ जोड़ेंगे प्लस एक जोड़ेंगे तो एक में से सात को घटाएंगे तो माइनस छः हो जाएगा और इसका मात्रक क्या होगा, टेस्ला हो जाएगा। तो यहाँ बी का मान कितना आ गया, चार गुणे दस के पावर माइनस छः टेस्ला हो गया। तो प्रश्न नंबर दो और प्रश्न नंबर तीन एक ही सूत्र से लगाया गया है, बहुत आसान है। तो इसे क्या कीजिए, अपने कॉपी में नोट कीजिए। और इसमें दूसरा जो क्वेश्चन दिया गया है इसमें दिशा ज्ञात कीजिए। तो लिख सकते हैं यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र जो है क्षेत्र के लिए क्या होगी, लंबवत की ओर जो हो वो होगी। तो ये किसके नियम से होगी, तो फ्लेमिंग के जो है बाएं हाथ के नियम से देखा जाएगा कि जब पूरब की ओर जो है दूरी है और उत्तर दक्षिण की ओर जब प्रवाहित होती है तो चुंबकीय क्षेत्र क्षेत्र के क्या होती हैं, लंबवत की ओर होंगी। तो यहाँ लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र क्षेत्र के लंबवत की ओर होगी। तो प्रश्न नंबर चार है, व्योम स्थ खींचे क्षैतिज बिजली के तार में नब्बे एम्पियर वैद्युत धारा पूरब से पश्चिम की ओर क्या हो रही हैं, प्रवाहित हो रही हैं। तार के एक दशमलव पाँच मीटर जो है नीचे वैद्युत धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का जो है परिमाण और दिशा क्या होगा। तो यहाँ पे जो है इसमें क्वेश्चन में क्या क्या दिया गया है, तो यहाँ पे जो है नब्बे एम्पियर की जो है वैद्युत धारा है और एक दशमलव पाँच मीटर जो है नीचे वैद्युत धारा के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की गणना करना है। तो यहाँ दो मान आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल में पहला मान को पहले नोट करेंगे। तो पहला मान क्या दिया गया है कि जो है नब्बे एम्पियर की धारा है, तो आई बराबर लिखेंगे नब्बे एम्पियर की धारा। तो यहाँ नब्बे एम्पियर लिख लेंगे। नब्बे एम्पियर किसमें क्या है, धारा प्रवाहित हो रही है। कितनी दूरी पर है, तो आर बराबर जो है एक दशमलव पाँच मीटर की दूरी पर है।
अब यहाँ पे बी बराबर जो है प्रश्नवाचक हो जाएगा और ये लंबे सीधे जब तार की बात कहा जाएगा तो इसका जो है फार्मूला क्या होता है, तो बी बराबर होता है, प्रश्न नंबर दो में भी हल किए, प्रश्न नंबर तीन और प्रश्न नंबर चार एक ही सूत्र पे लागू हुआ, mu zero upon four pi क्या होता है, दो आई बटा क्या होता है, आर होता है। अब इसमें मान को रख लेंगे, बी बराबर mu zero upon four pi का मान कितना होता है, तो mu zero upon four pi का मान जो होता है दस के पावर क्या होता है, माइनस सात होता है। और यहाँ लिखेंगे दो और लिख दो के बाद से आई का मान रखेंगे तो आई का मान इसमें क्या है, तो आई का मान जो है नब्बे एम्पियर है, तो यहाँ नब्बे लिख लेंगे, बटा हो जाएगा, आर का मान क्या है, एक दशमलव जो है पाँच है। यह किसका मान रखे हैं, आई का मान, और यह किसका मान है, आर का मान है। नब्बे में जब दो का गुणा कर लेंगे तो बी बराबर क्या होगा, नब्बे दूना एक सौ अस्सी गुणे दस के पावर माइनस सात बटा क्या हो जाएगा, एक दशमलव पाँच हो जाएगा। अब एक दशमलव पाँच से जो है एक सौ अस्सी में जब भाग करेंगे, या इसको दशमलव को हटा लीजिए, अगर दशमलव हटाएंगे तो दस से ऊपर नीचे गुणा कर लीजिए, दशमलव हट जाएगा, दस से गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, बी बराबर जो है अब हो जाएगा अट्ठारह सौ और गुणे आपका हो जाएगा दस के पावर माइनस सात बटा, और दस से गुणा करेंगे तो इसका दशमलव का हो जाएगा, हट जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। तो दस से ऊपर नीचे गुणा क्यों किए, क्योंकि दशमलव हटाने के लिए दस से ऊपर नीचे क्या किए हैं, गुणा किए हैं, दशमलव हट गया। अब पंद्रह से इसको जब भाग करेंगे तो कितने बार में जाएगा, चालीस बार में जाएगा। तो बी बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर चालीस, यहाँ चालीस नहीं जाएगा, ध्यान दीजिएगा एक सौ बीस बार में, कितने बार में, एक सौ बीस बार में। तो यहाँ जो है एक सौ बीस लिख लेंगे, यहाँ पर जो है एक सौ बीस गुणे क्या हो जाएगा, दस के पावर माइनस सात। अब यहाँ दस के पावर माइनस सात हो गया। अब इसको मानक अगर रूप में लिखना चाहते हैं, मानक रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, बी बराबर हो जाएगा एक दशमलव दो गुणे दस के पावर, यहाँ से दो स्थान इधर दशमलव लगा है तो इसमें माइनस जो सात है तो अब क्या हो जाएगा, माइनस पाँच हो जाएगा, और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक जो है टेस्ला हो जाएगा। तो पी का मान जो है कितना निकल गया, एक दशमलव दो गुणे दस के पावर माइनस पाँच जो है टेस्ला आ गया। तो प्रश्न नंबर दो, प्रश्न नंबर तीन, प्रश्न नंबर चार जो है एक ही सूत्र पे लगाया गया। अब इसकी दिशा क्या है, तो यहाँ लिखेंगे यह पश्चिम दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है। किस दिशा में लिखेंगे, यह पश्चिम दिशा में, पश्चिम दिशा में, पश्चिम दिशा में क्या हो रही है, धारा जो है प्रवाहित हो रही है, प्रवाहित हो रही है, हो रही है। इसलिए, इसलिए वैद्युत क्षेत्र, इसलिए क्या हो जाएगा, वैद्युत जो क्षेत्र होगा किस दिशा में हो जाएगा, दक्षिण दिशा में हो जाएगा। जब पश्चिम दिशा में हो तो पश्चिम दिशा में हो तो चुंबकीय क्षेत्र किस दिशा में हो जाएगा, दक्षिण दिशा में होगा, दिशा में होगा। तो इसे नोट कर लीजिएगा यहाँ पर कि यह पश्चिम दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, इसलिए वैद्युत क्षेत्र जो होगा किस दिशा में होगा, दक्षिण दिशा में होगा। तो प्रश्न नंबर चार जो है, प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर चार तक इस वीडियो में बताया गया। तो कल जो है प्रश्न नंबर पाँच से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो आज का जो प्रश्न कैसा था और इसको जो हल किया गया, क्या आपको समझ में आया कि नहीं आया, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो अब मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।